अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सैयद उमर फ़ारूक, अपने चैनल Omar Speaks की एक और एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। दोस्तों, आज के एपिसोड भी हज स्पेशल एपिसोड है और बहुत सारी खबरें हैं, तो ये वीडियो थोड़ी सी लंबी ज़रूर हो सकती है, बट आप थोड़ा सा टाइम निकालें। अगर आप हज करने जा रहे हैं तो इस वीडियो को कम्प्लीटली देख लीजिएगा। ये मैं कोई अपने व्यूज़ बढ़ाने के लिए नहीं कह रहा हूँ, बट इसमें बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है जो मैं बहुत डिटेल में आपको बताने लगा हूँ, जो आ, मेरी ज़ाती इन्फॉर्मेशन नहीं है। ये वज़ारत की जानिब से जो उनकी वेबसाइट पे और उनके ट्विटर अकाउंट पे और फेसबुक पेज पे जो चीज़ शेयर की गई है आफ्टर the meeting, जो कल मीटिंग हुई थी उसके बाद जो चीज़ उन्होंने फाइनलाइज़ की है वो बहुत डिटेल में मैं आपको बताने वाला हूँ। बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे सिर्फ इतनी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप हज और उम्रा से रिलेटेड लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन वाकिफ रहना चाहते हैं तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब के बटन पर अभी क्लिक करें। जी तो दोस्तों, सबसे पहले अल्लाह ताला से दुआ है कि जो लोग भी Hajj 2024 करने जा रहे हैं या उम्रा अदा करने जा रहे हैं इस साल, अल्लाह ताला उनके लिए आसानियाँ पैदा फरमाए और वो बहुत खुशी के साथ जाएँ और खुशियों के साथ वापस आएँ और एक मकबूल हज और उम्रे की सादत हासिल करें। आमीन के साथ वीडियो का आगाज़ कर लेते हैं। जनाब, कल मीटिंग हुई है वज़ारत मजहबी अमूर पूरी मिनिस्ट्री की, और उन्होंने कुछ बहुत अहम डिसीजंस किए हैं। सबसे पहली तो बात यह है कि उन्होंने जो हज का जो दूसरा ट्रेनिंग सेशन है, जो मैं पहले कई वीडियोस में मैं आपको बता चुका हूँ कि दूसरा ट्रेनिंग सेशन होगा, तो हज का जो दूसरा ट्रेनिंग सेशन है उसकी तारीखों का ऐलान कर दिया है जनाब, और वो तारीख क्या है, और ये तमाम जितनी भी न्यूज़ मैं बता रहा हूँ ये कंफर्म न्यूज़ हैं वज़ारत की जानिब से। अगर इसमें वो कोई चेंज कर दें तो वो मैं चेंज नहीं करता हूँ, वो वज़ारत ही चेंज करेगी जनाब। ईद उल फितर के बाद फ़ौरन हज की जो ट्रेनिंग है उसका आगाज़ इंशाल्लाह हो जाएगा और पंद्रह अप्रैल से हज का जो ट्रेनिंग सेशन है उसका दूसरे मरहले का आगाज़ होगा और एक सौ बाईस मकामात पर ये Hajj Training सेशंस होंगे। इससे पहले मैं एक और आपको वज़ारत से अपील करना चाहता हूँ कि मुझे बलूचिस्तान के बहुत से लोगों के कमेंट्स आ रहे हैं कमेंट सेक्शन में कि वहाँ पर तो अभी तक हज की ट्रेनिंग का आगाज़ नहीं हुआ है, तो अब अगर अभी तक एक सौ बाईस ट्रेनिंग सेशंस जो हैं उनकी लिस्ट तो हमें नहीं मिली, बट वज़ारत से मेरी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक भी बलूचिस्तान में ट्रेनिंग सेशंस का आगाज़ वाकई में कुछ इलाकों में नहीं किया है, अभी मुझे भी कंफर्म नहीं है बट कमेंट्स आ रहे हैं तो मैं वो यहाँ पर बयान कर रहा हूँ, अगर वाकई में आपने अभी तक नहीं किया है ट्रेनिंग सेशंस का आगाज़ तो बराए मेहरबानी बलूचिस्तान के लोगों को भी ट्रेनिंग दें ताकि उनको किसी भी किस्म की मुश्किलात का सामना ना करना पड़े। एक सौ बाईस जनाब मकामात हैं Hajj Training सेशंस के, और जिसमें चालीस मास्टर ट्रेनर्स जो हैं वो आप लोगों को इंशाल्लाह ट्रेनिंग देंगे। बट एक तब्दीली की गई है, जो पहले सेशन से दूसरे सेशन में तब्दीली की गई है कि पहले सेशन में बहुत छोटे छोटे जो मुज़ाफ़ाती इलाके होते हैं, छोटे छोटे इलाके होते हैं, वहाँ पर भी ट्रेनिंग जो है वो दी गई थी हाजी साहिबान को। बट अब उन्होंने चेंज कर दिया है, अब एक सौ बाईस मकामात होंगे और चालीस मास्टर ट्रेनर्स होंगे, और ये जो मुज़ाफ़ाती छोटे छोटे इलाके होते हैं, जो बड़े शहरों के साथ छोटे छोटे शहर होते हैं, उन सबको एक ही जगह पर इकट्ठा किया जाएगा ताकि वक्त भी बचाया जा सके और जो अखराजात हैं, जो एक्सपेंसेस हैं वज़ारत के, वो भी बचाए जा सकें। तो ये आप लोग अब तैयार हो जाएं कि जो लोग भी छोटे शहरों से ताल्लुक़ रखते हैं, आप लोगों को अपने बड़े शहर में जाना पड़ेगा। जैसे अगर मैं मुल्तान से ताल्लुक़ रखता हूँ तो मुल्तान के जो इर्द गिर्द के एरियाज़ हैं, जैसे शुजाबाद है, मुजफ्फरगढ़ है और कबीर वाला है, इस तरह के जो इलाके हैं या खाने वाला है, उनको आपको बड़े शहर में मुल्तान में आना पड़ेगा। और बाकी जो बड़े सिटीज़ हैं इसी तरह आप लोगों को जो छोटे इलाके हैं उनको बड़े सिटीज़ में जाना पड़ेगा ताकि आप Hajj Training ले, ले सकें। गवर्नमेंट ने यानी कि मिनिस्ट्री मिनिस्ट्री ने बहुत ज़ोर दिया है कि आपने हज का जो ट्रेनिंग सेशन है वो किसी भी तरह मिस नहीं करना है, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन हैं जो वो आपको प्रोवाइड करने वाले हैं, ट्रेनिंग देने वाले हैं। और वैसे भी जब तमाम लोग हज करने जा रहे हैं तो मेरे ख्याल में यहाँ से सब कुछ सीख के जाना चाहिए, बजाय कि वहाँ जाकर आप लोगों से पूछ रहे हैं और परेशान हो। और बहुत से लोग पहली दफ़ा जा रहे होते हैं तो उनको तो मेरे ख्याल में ज़्यादा कीन होना चाहिए, उनको ज़्यादा इस बात पे फोकस करना चाहिए कि आपने ट्रेनिंग यहाँ से लेकर जानी है। अब इसमें उन्होंने एक और भी बात की है गवर्नमेंट ने कि जो आप ट्रेनिंग लेंगे तो आपको सर्टिफिकेट भी दिया जाएगा। और एक बात उन्होंने फिर दोहराई है कि ये सर्टिफिकेट आपको फ़्लाइट पे जाने से पहले चेक करवाना पड़ेगा और जिन लोगों के पास सर्टिफिकेट नहीं होगा तो वो जैसे पिछले साल 2023 में हज नहीं कर सके थे कुछ लोग और उनको पैसे वापस कर दिए गए थे, तो अब भी बहुत से वो लोग जो ट्रेनिंग नहीं ले सकेंगे उनको पैसे वापस कर दिए जाएंगे और वो हज पर नहीं जा सकेंगे। इसके अलावा गवर्नमेंट ने ये भी कहा है कि जनाब आपका टेस्ट भी हो सकता है। ये बात पहले भी मैंने अपने एक वीडियो में बात कही थी और लोग कहते हैं कि ये आप करवा रहे हैं, भाई मैं नहीं करवा रहा हूँ, जो गवर्नमेंट कह रही है वो मैं आपके सामने बात कर रहा हूँ कि टेस्ट भी हो सकता है। इसका मतलब है ये, ये ज़रूरी नहीं है, कंपलसरी नहीं है कि टेस्ट होगा, बट उन्होंने ये कहा है कि हो सकता है, तो आप उसके लिए भी मेंटली प्रिपेयर रहें कि वो रिटन टेस्ट भी हो सकता है, ज़बानी यानी कि ओरल टेस्ट भी हो सकता है और जो कोई ऑनलाइन हो भी हो सकता है। इसके अलावा गवर्नमेंट ने ये भी कहा है कि जो मोबाइल ऐप है पाक हज ऐप और नुसुक ऐप, ये आपने हर हाल में इंस्टॉल कर लेनी है और आपको इसका इस्तेमाल भी आना चाहिए। आपके साथ कोई ना कोई तो पढ़े लिखे लोग होंगे, जो कम पढ़े लिखे लोग हैं उनके लिए बात कर रहा हूँ, वो उनसे आप इसकी ट्रेनिंग जो है वो ले लें ताकि आपको किसी भी मुश्किल का सामना ना करना ना करना पड़ सके। फोकस ट्रेनिंग पे इसलिए गवर्नमेंट कर रही है क्योंकि उन्होंने हज की जो फ़्लाइट का जो तारीख़ें हैं वो भी अनाउंस कर दी हैं, यानी कि 9 मई से 9 जून तक इंशाल्लाह हज की फ़्लाइट्स जाएंगी pakistan से। तो आप लोग अपने आप को मेंटली उसके लिए भी प्रिपेयर रखें। हाँ, एक और बात उन्होंने ये ज़रूर कही है कि हज की जो फ़्लाइट का जो शेड्यूल है कि किस किस लोग की कौन कौन सी फ़्लाइट होगी, अब वो रमज़ान के आखिर में अनाउंस नहीं करने वाले और अब वो रमज़ान के बाद यानी कि ईद उल फितर के फ़ौरन बाद ही अनाउंस कर देंगे, ये बात भी कंफर्म कर दी गई है। फिर गवर्नमेंट ने ये भी कहा है कि हम आपको हज के ट्रेनिंग सेशंस के बाद इंशाल्लाह हाजी कैंप यानी कि फ़्लाइट से 10 दिन पहले हाजी कैंप से हम लगाना स्टार्ट कर देंगे। तो उसमें आप लोगों को जो इंजेक्शंस हैं वो ज़रूर लगाए जाएंगे, यानी कि जो वैक्सीन होती है जिसमें इन्फ्लुएंजा फ्लू है और गर्दन तोड़ बुखार है और पोलियो की, ये वैक्सीन्स जो हैं वो आपको वो लगाएंगे और उसका सर्टिफिकेट भी आपको दिया जाएगा। उन्होंने ये भी याद दहानी के लिए बात कही है कि ये तमाम वैक्सीन आपने बाहर से कहीं से नहीं लगवानी, आपने गवर्नमेंट के ही हाजी कैंप से ही लगवानी है, वो उसका आपको सर्टिफिकेट भी देंगे और जो बाहर से अगर आप प्राइवेट से लगवा के लेके आएंगे तो उसको एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा और फिर डबल डबल वैक्सीन नहीं लगवाई जा सकती। तो इस बात का आपने बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है कि प्राइवेट कहीं से नहीं लगवानी, आपने हाजी कैंप से ही लगवाएं, क्योंकि आपने उसके पैसे दिए हुए हैं, वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट लगा के देंगे। इसके अलावा जो गवर्नमेंट ने बात कही है वो ये कि वो तमाम लोग जो व्हील चेयर यूज़ करते हैं, वो हाजी साहिबान जो किसी माजूर की वजह से, किसी बीमारी की वजह से व्हील चेयर इस्तेमाल करते हैं, तो वो चाहें तो अपनी व्हील चेयर अपने साथ लेके जा सकते हैं और उसका वज़न जो है वो चालीस किलो वो जो आपका वज़न होता है वो उसमें शामिल नहीं किया जाएगा। हाँ, इसके साथ उन्होंने एक और बात भी कही है कि वहाँ से यानी कि सऊदी अरब से भी आपको मिल जाएगी, मक्का मुकर्रमा से भी। उसके लिए आपको वहाँ पर एक अपना सर्टिफिकेट दिखाना पड़ेगा माजूरी का, या कोई भी मेडिकल आपको दिखानी पड़ेगी चीज़ कि ये माजूर हैं, तो उसके लिए आपको 200 रियाल वहाँ पर एज ए गारंटी वो आपको जमा करवाने पड़ेंगे और जब आप व्हील चेयर वापस करेंगे तो फिर आपको दो सौ रियाल वापस मिल जाएंगे। मैं, लेकिन मैं अगर अपना एक्सपीरियंस बताऊं आपको, क्योंकि 2017 में जब मैं गया था अपने वालिद साहब के साथ, तो मैं अपनी व्हील चेयर यहाँ से लेके गया था और उसको वज़न में शामिल नहीं किया गया था और pakistan से उसके पैकिंग यानी कि रैप करने के, उसको रैप भी करते हैं प्लास्टिक में, तो उसके चार्जेस भी कोई नहीं लिए गए थे हमारे से एयरपोर्ट पे। बट जब हम सऊदी अरब से वापस आ रहे थे तो उन लोगों ने हमसे ज़रूर पैसे बटोरे थे और मुझे बड़ी हैरानगी हुई थी कि यार pakistan से हमसे किसी ने पैसे नहीं लिए और सऊदी अरब में जो वहाँ पर लोग खड़े होते हैं वो हर चीज़ पे पैसे मांगने के लिए तैयार होते हैं। उनमें ज़्यादातर, अब मैं किसी मुल्क का क्या नाम लूँ, पाकिस्तानी नहीं होते, वो एक और हमारा हमसाया मुल्क है जिनके लोग होते हैं जो वो वहाँ पर पैसे मांग रहे होते हैं। तो वो मैंने 20 रियाल उस वक्त वहाँ पर पे किए थे 2017 में। अब आ, क्या अमाउंट होगी इसका पता नहीं है, बट मैं आपको यही एडवाइस करूँगा कि आप अपनी व्हील चेयर खुद साथ लेके जाएं, वहाँ पर रिलाय ना करें। वहाँ पर प्रॉब्लम ज़्यादा होगा, रश ज़्यादा होगा, लंबी लंबी लाइनों में लगना पड़ेगा, उस पर रिलाय ना करें। जो आखिरी गवर्नमेंट ने बात की है वो ये कि आपको यानी कि जो ग्रुप की सूरत में अगर आप जा रहे हैं, जो रेगुलर हज स्कीम है, तो आपको अगर मर्द और ख़वातीन हैं तो अलग अलग रूम मिलेंगे, पाँच पाँच छः छः लोगों का रूम होगा, वॉशरूम भी इसी तरह अलग होगा। लेकिन जिन लोगों ने अलग रूम बुक करवाए हुए हैं तो उनके लिए यानी कि एक फैमिली के लिए उनको एक ही रूम दिया जाएगा। ये तमाम डिटेल्स जो हैं वो मैंने आपके साथ शेयर कर दी हैं। अगर मज़ीद कोई अपडेट आई तो मैं इंशाल्लाह वो भी वीडियो बनाकर आपके सामने पेश कर दूंगा। आज की वीडियो में इतना ही कहना था। चैनल पर करने तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपना अपने घर वालों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। हज पर जाएँ तो मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।